हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं जी बेटा। हम लोग डिस्कस कर रहे थे Chemical Bonding। Chemical Bonding आज लेक्चर नंबर फाइव है। अगर आपने Chemical Bonding समझना है तो शुरू से देखेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। अच्छा बेटा, आज हमने क्या-क्या डिस्कस करना है? आज हमने कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स पढ़नी है कि बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है, बॉन्ड लेंथ क्या होती है, सिग्मा बॉन्ड क्या होते हैं और पाई बॉन्ड क्या होते हैं। आज के लेक्चर में यही कुछ है, मुश्किल नहीं है, ईजी है बिल्कुल। सो स्टार्ट करते हैं बेटा। सबसे पहले, सबसे पहले हम बात करते हैं what is covalent bond ही है। मेन टॉपिक तो कोवलेंट बॉन्ड है। ये कोवलेंट बॉन्ड के अंदर सब कुछ है। हम पढ़ रहे हैं बॉन्ड पेयर। बॉन्ड पेयर क्या होता है? बॉन्ड पेयर उन इलेक्ट्रॉन पेयर्स को कहते हैं जो कोवलेंटली बॉन्डेड होते हैं। बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन, देखिए नाम से जाहिर है, ऐसा पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो बॉन्डेड में इन्वॉल्व है, कोवलेंट बॉन्ड बनाया हुआ है जिन्होंने। तो लिख लें आप definition. A bond pair is a pair of electron that are in a bond, जो बॉन्डेड स्टेट पर है, फ्री नहीं है, बॉन्डेड स्टेट पर है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन है और बॉन्डेड है। A single bond is always composed of two electrons, obviously दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, that are paired with each other. दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उनके स्पिन ऑपोजिट होते हैं and they are paired with each other. तो बॉन्ड में, कोवलेंट बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, एक पेयर बॉन्ड क्या होगा, उस पर दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, कोवलेंटली बॉन्डेड होंगे। अच्छा, आगे क्या है? These two electrons together are called bond pair, इनको बॉन्ड पेयर कहेंगे। Bond pair can also be seen in a covalent compound and coordination compound, can be seen, sorry, ये कहाँ पे नजर आते हैं? कोवलेंट में या कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में। तो बेटा बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं? जो बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जिनके दरमियान कोवलेंट बॉन्ड बना होता है। तो प्लीज़ कॉपी कर लें इसको, bond pair. A single bond is always composed of two electrons, obviously two electrons पे होता है। बॉन्ड पेयर के बॉन्ड को इस तरह रिप्रेजेंट करते हैं ना, फॉर एग्जांपल ये, ये लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं। ये लाइन में इसका मतलब ये बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन्स और उसमें दो इलेक्ट्रॉन्स हैं। अच्छा, नेक्स्ट डेफिनेशन, लोन पेयर क्या होता है? देखो, जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं कुछ तो बॉन्डेड होते हैं ना सारे, लेकिन बॉन्डेड नहीं होते, कुछ, कुछ बॉन्डेड नहीं होते। ऐसे वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो बॉन्डेड नहीं है पेयर्स की फॉर्म में, उनको बोलते हैं lone pair. A lone pair refers to a pair of valence electrons that are not shared with another atom in a covalent bond. They are not bonded. ये शेयरिंग में इन्वॉल्व नहीं है, पेयर की फॉर्म में है, अलग-अलग बात नहीं करते। It is also called unshared pair, ये दो इलेक्ट्रॉन्स को बोलते हैं पेयर, और non bonding pair. Lone pairs are found in the outermost electron shell of the atoms. Simple सी बात है, लोन पेयर क्या होंगे? वैलेंस शेल में होंगे, आउटर मोस्ट शेल में होंगे। ये देखो, प्लीज कॉपी कर लें पहले आप।
आप पीछे रह जाते हैं यार, पॉज करके कॉपी कर लिया करो, ठीक है। वीडियो लेक्चर है तो ऐसे ही चलेगा, आप पीछे रह के पॉज करें, कॉपी करें। जी जनाब, ये देखो फॉर एग्जांपल ये एच ओ एच है, वाटर मॉलिक्यूल। ये, ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ना, ये क्या है, ये बॉन्ड पेयर है, बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन्स। ऑक्सीजन के वैलेंस शेल में छः इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, तो दो यहाँ आ गए, दो यहाँ आ गए, तो आठ पूरे करने थे ना। एक इससे शेयर किया, अपना एक था ना, एक हाइड्रोजन ने दिया तो पूरा हो गया। अगर खाली ऑक्सीजन की बात करें तो एक इलेक्ट्रॉन ये था, एक इलेक्ट्रॉन ये था, छः पूरे करने, दो ये थे, दो ये थे, तो इसको मैंने कह दिया ये लोन पेयर है, ये लोन पेयर है, और ये शेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो है ये क्या बॉन्ड पेयर है। एन एच थ्री में देखिए, अमोनिया में देखिए, एन एच थ्री देखिए, तो एन के कितने होते हैं वैलेंस शेल में, पाँच इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, एन के पाँच इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वैलेंस शेल में। तो एक ये, एक ये, एक ये। हाँ, हाइड्रोजन के साथ मिलके ये बॉन्ड बना हुआ है ना, बॉन्ड पेयर बना हुआ है। नाइट्रोजन का अपना तो एक है ना, तो नाइट्रोजन के दो बच गए, जो दो बच गए ये, ये लोन पेयर बन गया। इसी तरीके से यहाँ पे आए एच सी एल, तो ये एक एच सी एल में क्या होता है बेटा, आपको पता है कि सेवन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, क्लोरीन के आखिरी शेल में सेवन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो एक क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन इस शेयर में इन्वॉल्व है हाइड्रोजन के साथ, ये कोवलेंट, ये बॉन्ड पेयर है और ये लोन पेयर्स हैं। एक तो ये हो गया ना, दो, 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 चार, दो, छः और एक सात, ये सेवन पूरे हो गए। सो आठ पूरे करने के लिए इससे शेयरिंग कर ली इसने, कोवलेंट बॉन्ड बना लिया। तो ये होता है लोन पेयर जो बॉन्ड में इन्वॉल्व नहीं होते, और बॉन्ड पेयर जो बॉन्ड में इन्वॉल्व होते हैं। सिंपल है, कोई मुश्किल बात नहीं है। कॉपी कर लें पॉज करके। नेक्स्ट बेटा, बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है? बॉन्ड ऑर्डर, बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है भाई? अगर दो एटम्स के दरमियान एक सिंगल बॉन्ड है तो उसको बोलते हैं फर्स्ट बॉन्ड ऑर्डर। अगर दो कोवलेंटली बॉन्ड, दो बॉन्ड्स बने हुए हैं, मतलब चार इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व हैं, तो उसको बोलते हैं डबल बॉन्ड, और उसका बॉन्ड ऑर्डर टू होता है। तीन बॉन्ड बने हुए हैं तो बॉन्ड ऑर्डर थ्री होता है। जितना बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा होगा उतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स पे इन्वॉल्व होंगे, उतनी ज़्यादा अट्रैक्शन होगी, उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होगा, उतनी बॉन्ड लेंथ कम होगी। लिखवाता हूँ, देखो, bond order is a number of bonding pairs, number of bonding pair of an electron of the electron between two atoms. Bond order क्या होता है? It is a number of bonding pairs. For example H H, इसका बॉन्ड ऑर्डर वन है, ऑक्सीजन ये इसका बॉन्ड ऑर्डर टू है, नाइट्रोजन इसका बॉन्ड ऑर्डर थ्री है। So bond order is the number of bonding pair of electron between, between two atoms. In a covalent bond between two atoms, a single bond has a bond order of 1, a double bond has a bond order of 2, a triple bond has a bond order of 3 and so on. Simple सी बात है, बहुत आसान है। बॉन्ड ऑर्डर प्लीज कॉपी कर लें, आसान चीज़ें हैं, कॉपी करें।
नेक्स्ट बेटा, higher the bond order indicate greater stability. Higher bond order है, स्ट्रॉन्ग इंटरमोलिकुलर फोर्सेज हैं, strong, uh, interatomic forces, sorry, the new, for the new molecule greater stability है। For example in a diatomic nitrogen N two, देखो ये तीन है ना, तो bond order is three. In an acetylene, ये देखो ये इसका बॉन्ड ऑर्डर क्या है, the carbon carbon bond order three है, कार्बन हाइड्रोजन यहाँ पे वन है, and the carbon hydrogen is one. अच्छा, ये बॉन्ड ऑर्डर जो होता है ना, बॉन्ड ऑर्डर बेटा ये, ये ज़रूरी नहीं है कि इंटीग्रल हो, ये कॉन्सेप्ट होता है, रेजोनेंस आपके सिलेबस में नहीं है, तो बॉन्ड ऑर्डर फ्रैक्शन में भी हो सकता है। एक बॉन्ड होता है जो कि दोनों के साथ हो रहा होता है, तो जैसे तीन बॉन्ड हैं और दो एटम्स हैं तो हम वन पॉइंट फाइव भी कह सकते हैं। अभी नहीं बात करें हम, ये आपके सिलेबस में नहीं है। अच्छा, इंपॉर्टेंट क्या है, isoelectronic molecules and ions have same bond order. जो आइसो इलेक्ट्रॉनिक्स होती है ना, ऐसे मॉलिक्यूल जिनके इलेक्ट्रॉन्स और जैसे ऐसे आयंस जिनके इलेक्ट्रॉन सेम है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम है, उनको बोलते हैं isoelectronic. Isoelectronic molecules and ions have same bond order. Isoelectronic molecules and ions have same bond, bond order. Copy कर ले बेटा, आसान चीज है। Next, bond length. Bond length क्या होगा? बॉन्ड लेंथ क्या होगा? दो बॉन्डेड जो एटम्स के न्यूक्लियाई के दरमियान जो डिस्टेंस है उसको बॉन्ड लेंथ बोलेंगे। ये हमने कोवलेंट रेडियस में भी पढ़ा था। कोवलेंट रेडियस क्या होता है? बॉन्ड लेंथ का हाफ। तो what is bond length? Bond length is defined as distance between the centres of two covalently bonded atoms. Bond length, दो कोवलेंटली बॉन्डेड एटम्स हैं, उनके न्यूक्लियाई के दरमियान जो डिस्टेंस है उसको बोलते हैं bond length. The length of bond is determined by the number of bond, bonded electrons. Number of bonded electrons ज़्यादा होंगे, ज़्यादा अट्रैक्शन होगी, करीब आ जाएंगे, बॉन्ड लेंथ कम हो जाएगी, स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। Higher the bond order, stronger the pull, the two at, stronger the pull between two atoms and the shorter the bond length. जितना बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा होगा, बॉन्ड ऑर्डर वन है तो एक पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर्ड है ना, अट्रैक्शन कम है। डबल बॉन्ड है, दो पेयर मतलब चार इलेक्ट्रॉन बॉन्डेड है, दो पेयर में दो बॉन्ड, दो पेयर ऑफ, दो पेयर बॉन्ड है ना, दो बॉन्ड पेयर्स है ना, सॉरी, चार इलेक्ट्रॉन बॉन्डेड है, ज़्यादा अट्रैक्शन है, ज़्यादा अट्रैक्शन है तो करीब आ गए, बॉन्ड लेंथ कम हो गई, स्टेबिलिटी बढ़ गई, तोड़ना मुश्किल हो गया यार उसको। Generally the length of bond between two atoms is approximately the sum of covalent radii. पढ़ा था ना आपने कोवलेंट रेडियाई क्या होता है? कोवलेंट रेडियाई बॉन्ड लेंथ का हाफ होता है, तो कोवलेंट रेडियाई को जमा कर लोगे तो बॉन्ड लेंथ बन जाएगा। Generally the covalent radii, generally the length of bond between two atoms is approximately the sum of covalent radii of the two atoms. Please copy कर लें, ये आसान चीज़ें हैं, कोई मुश्किल नहीं है इसमें।
और बॉन्ड लेंथ आमतौर पे पीकोमीटर्स में होती है, पाइकोमीटर या पीकोमीटर जैसे प्रोनाउंस करें। बॉन्ड लेंथ जो कोवलेंटली बॉन्डेड एटम्स हैं उनके दर-, उनके सेंटर्स के दरमियान जो डिस्टेंस है उसको बॉन्ड लेंथ कहते हैं। नेक्स्ट, बॉन्ड लेंथ कैसे बढ़ेगी? जिसका ट्रिपल बॉन्ड होगा उसकी बॉन्ड लेंथ कम होगी, जिसका डबल बॉन्ड होगा उसकी, अ, बॉन्ड लेंथ दरमियानी होगी, जिसका सिंगल बॉन्ड होगा उसकी बॉन्ड लेंथ ज़्यादा होगी। सो ट्रिपल बॉन्ड लेंथ की बॉन्ड लेंथ सबसे कम, फिर डबल की, फिर सिंगल की बॉन्ड लेंथ। प्लीज़ जल्दी से कॉपी कर लें जी। नेक्स्ट क्या है बेटा? नेक्स्ट है बेटा valence band theory, valence bond theory, overlapping of atomic orbital. बेटा अभी हमने ज़्यादा डिटेल नहीं पढ़ी थी इसकी। असल में जब दो एटम्स करीब आते हैं ना तो उसके ऑर्बिटल्स ओवरलैप करते हैं, ऑर्बिटल्स ओवरलैप करते हैं। जब ऑर्बिटल ओवरलैप करते हैं तो फिर उनमें बॉन्ड्स बनते हैं। सो, क्या होता है, when two atoms come closer, come close to each other, there, there is overlapping of atomic orbitals. जब दो एटम्स करीब करीब आएंगे तो उनके ऑर्बिटल्स ओवरलैप करेंगे, ऑर्बिटल्स ओवरलैप करेंगे। अच्छा, अब उससे क्या होगा? Covalent bond is formed by overlapping of atomic orbital. Covalent bond बनता ही कैसे है? जब ओवरलैपिंग होती है एटॉमिक ऑर्बिटल की, वैसे तो बन ही नहीं सकता। शेयरिंग तभी होगी ना जब दोनों के एरिया में वो इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, ओवरलैप करेंगे दोनों के orbitals. Only half filled orbitals with electrons, only half filled orbitals with electrons having opposite spin overlap. For example, एक ऑर्बिटल ये है, एक हाइड्रोजन का है, ये हाइड्रोजन का है वन एस, और ये दूसरी हाइड्रोजन है, इसका भी हाफ फिल्ड है। ऑपोजिट स्पिन के लिए इसको मैंने नीचे दिखा दिया। अब ये ओवरलैप कितने करीब आएंगे, ओवरलैप करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, एच टू बन जाएगा। ये क्या बन जाएगा, बॉन्ड। ये बॉन्ड you show करती है ना, तो ये क्या होगा, ये ओवरलैप करेंगे, इसका स्पिन अपवर्ड, इसका स्पिन डाउनवर्ड, ये क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। तो सिंगल इलेक्ट्रॉन्स होना चाहिए, कोवलेंट बॉन्ड के लिए ज़रूरी है कि ऑर्बिटल में सिंगल इलेक्ट्रॉन होना चाहिए और सिंगल इलेक्ट्रॉन्स का क्या होना चाहिए, ऑपोजिट स्पिन होना चाहिए। जो पार्टिसिपेट करें उनका स्पिन ऑपोजिट होना चाहिए। ओके, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी क्या कहती है? When two atoms come closer, close to each other, there is overlapping of atomic orbitals. बिल्कुल ठीक है, होती है, कास आएंगे एटॉमिक ऑर्बिटल ओवरलैप करेंगे। कोवलेंट बन, बनता ही ओवरलैपिंग से है, ओवरलैपिंग होगी तो शेयरिंग होगी ना। अच्छा, फिर क्या कहते हैं, कौन से, कौन से इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व होंगे, कौन से ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व होंगे, half filled, half filled involve होंगे, और जिनके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो सिंगल सिंगल होंगे, पेयर नहीं होगा, और उनका स्पिन भी ऑपोजिट होगा। ये होना ज़रूरी है, ये कंडीशन है।
अच्छा, फिर overlapping must be less than 50%। अगर 50% से ज़्यादा ओवरलैपिंग हो जाएगी, मतलब ये एक है और ये, ये 50% से कम है तो यहाँ तक है ना मैक्सिमम, अगर इससे भी ज़्यादा ओवरलैपिंग हो जाएगी, इस और ओवरलैपिंग हो जाएगी, तो इसका न्यूक्लियस और इसका न्यूक्लियस और इसका इलेक्ट्रॉन क्लाउड और इसका इलेक्ट्रॉन क्लाउड स्ट्रांगली रिपेल करेगा, ये बॉन्ड स्टेबल नहीं होगा। ओवरलैपिंग ज़्यादा होना अच्छा होता है, लेकिन 50% से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। जितनी ओवरलैपिंग कम है बॉन्ड वीक है, जितनी ओवरलैपिंग बढ़ेगी बॉन्ड स्ट्रांग होता जाएगा, लेकिन 50% से ज़्यादा ओवरलैपिंग हो जाएगी तो रिपल्जन स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, okay. Larger the extent of overlapping, stronger the bond, higher the bond energy and smaller the bond length. जितनी ओवरलैपिंग ज़्यादा होगी, जितनी ओवरलैपिंग ज़्यादा होगी उतनी स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी, उतना बॉन्ड स्ट्रॉन्गर बनेगा, उतनी बॉन्ड एनर्जी ज़्यादा होगी और बॉन्ड लेंथ कम होगी ना, अट्रैक्ट ज़्यादा जोर से करेंगे। तो फिर there are two types of overlapping. एक होती है you know head on overlapping, head on overlapping, axial overlapping, head to head, और एक होती है side to side overlapping, parallel overlapping, sideways overlapping, lateral overlapping. तो एटॉमिक ऑर्बिटल की दो किस्म की ओवरलैपिंग हो सकती है। यूँ बिल्कुल हेड ऑन आ रहे हैं, यूँ ओवरलैप हो जाए, यूँ यूँ ओवरलैप हो जाए, या यूँ ओवरलैप हो जाए। अच्छा, अब ओवरलैपिंग भी दो किस्म की होती है, एक पॉजिटिव ओवरलैपिंग, एक नेगेटिव ओवरलैपिंग। ये देखो, the overlapping may be positive, negative और जीरो। पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, जीरो भी हो सकती है, depending on the properties of overlapping of atomic orbital. Overlapping positive भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, जीरो भी हो सकती है। ओके बेटा, कैसे क्या होती है पॉजिटिव ओवरलैपिंग? ये पॉजिटिव ओवरलैपिंग है, ये पॉजिटिव ओवरलैपिंग है। देखो इसकी पॉजिटिव साइड इसकी पॉजिटिव साइड से ओवरलैप कर रही है। ये पॉजिटिव चार्जेस नहीं है, आप कहेंगे सर ये तो रिपेल करते हैं, नहीं नहीं, पॉजिटिव चार्जेस नहीं है। आप ऐसे सोचो कि इलेक्ट्रॉन बॉन्डेड स्टेट में वेव की तरह बिहेव करता है ना, मतलब ये कि एक इलेक्ट्रॉनिक वेव सपोज करें ये है, इसका क्रस्ट है, क्रस्ट को हमने पॉजिटिव कह दिया, ट्रफ है इसको नेगेटिव कह दिया। एक और इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉनिक वेव बनाई, इलेक्ट्रॉन जब बॉन्डेड स्टेट में होता है तो उसका वेव बिहेवियर प्रोमिनेंट होता है। अब इस, ये इसका पॉजिटिव साइड है, क्रस्ट है, ये ऐसे ओवरलैप करें कि क्रस्ट क्रस्ट पर आ जाए, क्रस्ट क्रस्ट पर आ जाए, ये इसका मतलब है क्रस्ट क्रस्ट पर है। इसको बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। वेव स्ट्रांग हो जाती है, एक दूसरे को रीइंफोर्स करती है। ये पॉजिटिव, पॉजिटिव ओवरलैप है। नेगेटिव क्या होगा? नेगेटिव ओवरलैप ये होगा कि एक का क्रस्ट हो और ये दूसरी वेव, ये देखो ये प्लस है ना और ये माइनस है, ये ओवरलैप करें तो वेव्स कैंसिल आउट हो जाएंगी। देखो पॉजिटिव नेगेटिव को, they are not charges, ये ना कहें सर ये तो अनलाइक चार्जेस हैं, अट्रैक्ट करेंगे। पॉजिटिव क्रस्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है, नेगेटिव ट्रफ को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो बेटा पॉजिटिव ओवरलैप क्या होगा? पॉजिटिव ओवरलैप ये होगा जब एक का क्रस्ट और दूसरे का क्रस्ट, ये ऐसे ओवरलैप करेंगे, एक का पॉजिटिव वाली साइड लोब की और दूसरे की पॉजिटिव वाली साइड, ये ओवरलैप करें, एक का पॉजिटिव एक का नेगेटिव, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ये बॉन्ड नहीं बनाएगा, ये बॉन्ड बनाएगा। ऐसे ही हो सकता है, ये एस और ये पी, ये भी पॉजिटिव ओवरलैप है।
ये पॉजिटिव एस नेगेटिव से करे ओवरलैप तो ये क्या है, ये नेगेटिव ओवरलैप है, कैंसिलेशन हो रही है यहाँ पे। ऐसा भी हो सकता है ये positive positive negative negative overlap करे, ये भी पॉजिटिव ओवरलैप है, पॉजिटिव पॉजिटिव से नेगेटिव नेगेटिव से। यहाँ पे क्या हो जाए, ये डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है, ये कैंसिल आउट हो रही है, ये बॉन्ड पॉसिबल नहीं है, ये हाई एनर्जी स्टेट आ जाएगी। तो बेटा ये पॉजिटिव ओवरलैप होता है, ये बॉन्ड बनाता है, ये नेगेटिव ओवरलैप होता है, ये बॉन्ड नहीं बनाता। जीरो ओवरलैप क्या होता है? जीरो ओवरलैप क्या होता है? करीब तो आ गए, करीब है, बिल्कुल करीब है, लेकिन ओवरलैप नहीं कर रहे। ये कब होता है बेटा? देखो ओवरलैप कर रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं, ये, ये P, P Z, P X है और ये एस सब शेल है। देखो ये पॉजिटिव साइड से भी ओवरलैप कर रहा है, नेगेटिव साइड से भी ओवरलैप कर रहा है, तो कैंसिल होगी ना। जितना पॉजिटिव साइड से ओवरलैप कर रहा है उतना नेगेटिव साइड से ओवरलैप कर रहा है, तो नेट ओवरलैपिंग कितनी होगी? जीरो। ये जीरो ओवरलैपिंग है। और ऐसे भी हो सकता है एक यूँ है और एक यूँ है, सेम प्लेन में नहीं है, एक पी एक्स है और ये पी वाई है, ये ओवरलैप पास भी आ जाएँगे तो उनकी जीरो ओवरलैपिंग होगी। देखो ये एक्स एक्सिस के अलावा ये वर्टिकल, ये हॉरिजॉन्टल नजर नहीं आ, एक वर्टिकल है एक हॉरिजॉन्टल है, तो फिर क्या होगा, इनकी जीरो ओवरलैपिंग होगी, इनकी जीरो ओवरलैपिंग होगी। ये जीरो पास आ भी जाएँगे तो उसको जीरो ओवरलैपिंग है, ये ओवरलैप कर भी लेंगे तो हम बोलेंगे जीरो ओवरलैपिंग है। ठीक है बेटा। नेक्स्ट, नेक्स्ट मेन टॉपिक है आपका सिग्मा बॉन्ड। सिग्मा बॉन्ड क्या होता है? ठीक है बेटा, पीछे रह जाएँ तो स्टॉप करके पीछे आ जाया करें, ठीक है, देख लिया करें, कॉपी कर लिया करें। सिग्मा बॉन्ड क्या होता है बेटा? सिग्मा बॉन्ड होता है हेड ऑन ओवरलैपिंग से, पॉजिटिव पॉजिटिव से ओवरलैप कर रहा है हेड ऑन, जैसे एक का पी एक्स, एक ये पी, ये पी ऑर्बिटल दो के ओवरलैप कर रही हूँ, हेड ऑन ओवरलैप कर रहे हैं, हेड ऑन ओवरलैप कर रहे हैं, ठीक है। सो क्या होता है जी, the type of covalent bond is formed by head on, head on overlap. Obviously positive तो होगा, सेम फेज वाला ओवरलैप होगा। The type of covalent bond that is formed by head on, head on positive same phase overlap, overlap of what, atomic orbital along the internuclear axis. ये इंटरन्यूक्लियर एक्सिस क्या होता है बताता हूं मैं। इंटरन्यूक्लियर एक्सिस, ये, ये इंटरन्यूक्लियर एक्सिस न्यूक्लियस से गुजर रहा है, ये अगर यूँ है ना, ये इंटरन्यूक्लियर एक्सिस है जो न्यूक्लियस से पास हो रहा होता है, ठीक है। ये इनमें जीरो बॉन्ड होगा, उसको ये सिग्मा बॉन्ड नहीं है, ये सिग्मा बॉन्ड के लिए कैसे आना पड़ेगा, तो मैं इंटरन्यूक्लियर एक्सिस समझा रहा था यूँ। अब ये पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव साइड है, ये ओवरलैप जो करेगी ना हेड ऑन, ठीक है, या ये सिग्मा, ये सिग्मा, ये दो एस, एस ऑर्बिटल्स हैं, ये ओवरलैप करेंगे तो क्या बनेगा, सिग्मा बॉन्ड बनेगा, सिग्मा बॉन्ड।
The electrons, sigma bonds are strongest covalent bonds. Sigma bond जो होती है वो स्ट्रॉन्गेस्ट कोवलेंट बॉन्ड होते हैं, क्योंकि हेड ऑन ओवरलैप हो रहा होता है, ज्यादा ओवरलैप हो रहा होता है, owing to the direct overlap of the participating orbits, orbitals. Sigma bond head on overlap होता है और ये स्ट्रॉन्गेस्ट होता है क्योंकि ज्यादा ओवरलैप हो रहा होता है। जो इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करते हैं सिग्मा बॉन्ड में उनको बोलते हैं सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स। जितने भी सिंगल बॉन्ड होते हैं ना, किसी में जो सिंगल बॉन्ड होता है सब सिग्मा होते हैं, याद कर लें। जितने भी सिंगल बॉन्ड बना होगा, सिंगल बॉन्ड जहां भी नजर आएगा वो सिग्मा ही होगा। Okay, they can be formed via the combination of atomic orbital. देखिए फॉलोइंग कॉम्बिनेशन से सिग्मा बॉन्ड बन सकते हैं। मैं आपको एग्जांपल देता हूं। पहले तो पता है सिग्मा बॉन्ड क्या होते हैं, हेड ऑन ओवरलैप से बनते हैं। एक का पॉजिटिव दूसरे का पॉजिटिव, हेड ऑन ओवरलैप कर रहे हैं along the internuclear axis, head on overlap कर रहे हैं। ये स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड होता है। जो भी सिंगल बॉन्ड होगा वो हमेशा सिग्मा बॉन्ड होगा। डबल बॉन्ड होगा ना तो उनमें एक सिग्मा होगा, दूसरा पाई बॉन्ड। अगला हम पढ़ेंगे पाई बॉन्ड। अच्छा बेटा, सिग्मा बॉन्ड क्या है? एस एस ओवरलैप से बनता है। देखो इसका एस ऑर्बिटल, इसका एस ऑर्बिटल, ये ओवरलैप कर गया। इसमें सपोज मैं इलेक्ट्रॉन बना रहा हूं, इसका एक इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ये था, इसका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ये था, तो यहां पे ये पेयरिंग हो गई, एस एस ओवरलैप, ठीक है। In this kind of overlapping, one s orbital from each participating atom undergoes head-on overlap. Head-on overlap कर रहा है along the internuclear axis. ये internuclear axis है, ये internuclear axis, ये होता है internuclear axis. And s orbital must be half filled. S orbital को क्या होना चाहिए? हाफ फिल्ड होना चाहिए। हाफ फिल्ड है, ये हाफ फिल्ड है, कंप्लीटली फिल्ड नहीं होना चाहिए। हाफ फिल्ड होगा तो कोवलेंट बॉन्ड बनेगा। ड्रॉ कर लें प्लीज। एक एस ऑर्बिटल, एक एस ऑर्बिटल, फॉर एग्जांपल एच, ये भी H, hydrogen atom, hydrogen atom, और ये हाइड्रोजन मॉलिक्यूल बन गया। सिग्मा को इस तरह रिप्रेजेंट करते हैं। सिग्मा, सॉरी बताना भूल गया, ये सिग्मा, ये सिग्मा बॉन्ड है, एस एस ओवरलैप। हाँ जी, ये एग्जांपल दी, क्या है ये सिग्मा बॉन्ड है। The overlapping of two orbital resulting in sigma bond is illustrated above. और ये किसमें, हाइड्रोजन में बन रहे हैं। For example each hydrogen atom has a half filled s orbital, half filled s orbital. ऐसे नहीं शो करते एस ऑर्बिटल का हम डब्बे बनाते हैं, लेकिन यहाँ मैंने शेल में शो करती है। यूं नहीं बनाते होते, एक का यू है एस, दूसरे का यू है एस, इसका वन एस और इसका वन एस, ओवरलैप हो गया। और कहां पे बन सकता है सिग्मा बॉन्ड? एक एस हो और एक पी हो, ये देखो ऐसे बन सकता है। एस पी ओवरलैपिंग बोलते हैं इसको, एस पी ओवरलैपिंग ऐसे बन सकता है, एस ऑर्बिटल और पी ऑर्बिटल। लेकिन कंडीशन क्या है, ये हाफ फील्ड हो, ये भी हाफ फील्ड हो, ओवरलैप करके ये देखो ये S P overlap. Here one half filled s orbital overlap with one half half filled p orbital along the internuclear axis, along the internuclear axis, axis के along. This condition is illustrated below. ये कंडीशन नजर आ रही है आपको, ठीक है बेटा, इजी है, मुश्किल नहीं है। नेक्स्ट, ये अमोनिया में होती है। Ammonia N H three, and N H three molecule features three sigma bonds formed by overlap of two p x, two p y and two p z. Nitrogen का पता है ना, एटॉमिक स्ट्रक्चर, नाइट्रोजन में कितने सेवन होता है ना, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं? वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स फाइव होते हैं। इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हैं आप, ये one s two, two s two, ये वन एस है, ये टू एस है, और P, P x, P Y, P Z. Valence shell में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? वैलेंस शेल में पाँच इलेक्ट्रॉन्स हैं, तीन अनपेयर्ड हैं। ये तीन अनपेयर्ड क्या करेंगे? हाइड्रोजन को ढूंढेंगे। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन जब आएगी तो क्या होगा बेटा, you know, hydrogen का ये वाला इलेक्ट्रॉन वन एस वाला, दूसरी हाइड्रोजन का भी ये वाला, तीसरी हाइड्रोजन का भी ये वाला, ये एक पी एक्स से मिल जाएगा, एक पी वाई से मिल जाएगा, एक पी जेड से मिल जाएगा, और ऐसे मिलेगा ऐसे। ठीक है, सही है ना, सिंपल है ना, कॉपी कर लें जल्दी से। एस पी ओवरलैप और कैसे बन सकता है ऐसे, और कैसे बन सकता है बेटा? पी पी भी तो हो सकता है, दोनों के पी, देखो पी पी ओवरलैपिंग से भी सिग्मा बॉन्ड बन सकता है, ये पी पी ओवरलैप से सिग्मा बॉन्ड बन सकता है। इसका पॉजिटिव है, इसका पॉजिटिव, ऑब्वियसली ये पॉजिटिव ओवरलैप होना चाहिए। एक हाफ फिल्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है, एक हाफ फिल्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है, ओवरलैपिंग हो गई, ये ऐसे हो गया। ये पी पी ओवरलैप भी हेड ऑन हो सकती है, ठीक है। In this condition, one half-filled p orbital from the each participating atom undergoes head-on overlapping along the internuclear axis, along the internuclear axis के along head-on overlap हो रहा है। ये ओवरलैप आपको नजर आ रहा है, कोई मुश्किल नहीं है, आसान सी चीज़ है, कॉपी करें प्लीज। हेड ऑन ओवरलैप होता है, स्ट्रॉन्ग ओवरलैप होता है, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाता है। इसकी एग्जांपल क्या है? C L two chlorine molecule, two P P overlap होगा, पी जेड दोनों के हैं तो ओवरलैप करके और ये बना गया। क्लोरीन के वैलेंस शेल बना लेते हैं। क्लोरीन की क्या कॉन्फ़िगरेशन होती है? क्लोरीन में सेवनटीन होती है ना, सेवनटीन, सेवनटीन, चले पूरा बनाते हैं। ये one s two, two s two, ये वन एस है, Two S two, two P six, दस पूरे हो गए। Three S two, three S two, बारह हो गए, और थ्री पी फाइव, दो दो चार दस हो गए। सेवनटीन होते हैं ना क्लोरीन में, क्लोरीन में सेवनटीन होते हैं, टू और फाइव। तो इस पर क्या है, इसके अगर आप ऑर्बिटल्स बनाएंगे तो देखो ये बनेगा, पी के क्या बनेंगे, तीन बनेंगे ना, पहले ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, अब थ्री एस टू ये और ये, और इसमें, इसमें क्यों बना रहा हूँ मैं, ये, ये, ये और फिर ये और ये। ये एक का हो गया। दूसरे का जो बनेगा ना, ये वाला दूसरे का जो बनेगा वो यूँ बनाएंगे, उसको यूँ बनाऊंगा मैं, पहले ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये। अब ये दोनों पी जेड, इसका पी जेड और इसका पी जेड, ये हेड ऑन ओवरलैप करेंगे, ओवरलैप, हेड ऑन ओवरलैप करेंगे, तो ये कौन सा बन जाएगा, पी पी ओवरलैपिंग हो जाएगी, और ये क्या बन जाएगा, सिग्मा बॉन्ड बन जाएगा। क्या बन जाएगा, sigma bond. Sigma bond head on overlap से बनता है, स्ट्रॉन्गर होता है। दोनों की सेम फेज, ये पॉजिटिव है तो ये भी पॉजिटिव है, ये चार्जेस नहीं है, ये फेज बता रहा है। अच्छा, फिर उसके बाद क्या है जनाब, पाई बॉन्ड क्या होता है? पाई बॉन्ड, पाई बॉन्ड ये होता है कि साइडवेज ओवरलैप से बनता है, साइडवेज ओवरलैप से। और साइडवेज ओवरलैप कौन कर सकता है? एस ऑर्बिटल तो कर ही नहीं सकता ना। साइडवेज ओवरलैप कौन कर सकता है? पी, पी ऑर्बिटल कर सकता है, क्योंकि उसकी डम्बल शेप की होती है। Pi orbital are formed by sideways positive same phase overlap of atomic orbitals along the, along the direction perpendicular to the internuclear axis. क्या मतलब? इसका मतलब ये है, देखो ये इंटरन्यूक्लियर एक्सिस है, इंटरन्यूक्लियर एक्सिस ये इस, इस, इस तरह ओरिएंटेड है, perpendicular, perpendicular to the internuclear axis. ये क्या कर रहे हैं, ये ओवरलैप करेंगे। कैसे, इधर देखिए, इसका ये पॉजिटिव साइड है, इसकी ये पॉजिटिव साइड है, इसकी ये नेगेटिव साइड है, इसकी ये नेगेटिव साइड है, ये ओवरलैप कर रहे हैं, यहाँ पे ओवरलैप कर रहे हैं, पीपी ओवरलैप। ऐसे इसको रिप्रेजेंट ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं, PP overlap. Pi bonds are formed by the sideways positive same phase overlap. ये देखिए, during the formation of pi bond the axis of atomic orbitals are parallel to each. Axis of atomic orbital, ये एक्सिस, ये एक्सिस, ये आपस में पैरेलल है, इंटरन्यूक्लियर एक्सिस के परपेंडिकुलर है। इंटरन्यूक्लियर एक्सिस कौन सा होता है, ये दरमियान वाला, इसके परपेंडिकुलर है, इनकी ओवरलैप हो रही है, यहाँ पे एक ऊपर एक नीचे, ठीक है।
पाई बॉन्ड जो होते हैं वो जनरली वीकर होते हैं। ये क्या होते हैं बेटा? पाई बॉन्ड जनरली वीकर होते हैं ना, इस पे ओवरलैप कम होता है, जनरली वीकर होते हैं। Owing the significant lower degree of overlapping, इनकी ओवरलैपिंग कम होती है। जब भी डबल बॉन्ड होंगे ना, जब भी डबल बॉन्ड होगा, पहला बॉन्ड सिग्मा होगा, जो दूसरा होगा वो पाई बॉन्ड होगा। पहला बॉन्ड सिग्मा होगा, दूसरा बॉन्ड पाई होगा। ट्रिपल बॉन्ड में क्या होगा? एक सिग्मा दो पाई। पहला बॉन्ड हमेशा सिग्मा होगा, नेक्स्ट जो बॉन्ड बनेगा डबल या ट्रिपल वो पाई बॉन्ड्स होंगे। पता है सब लोगों को, कॉपी कर लें। जैसे कि फॉर एग्जांपल ऑक्सीजन में है एक, ये दो बॉन्ड डबल बॉन्ड है ना, ये वाला बॉन्ड अगर सिग्मा है तो ये वाला बॉन्ड पाई होगा। नाइट्रोजन में ट्रिपल बॉन्ड है तो ये वाला बॉन्ड अगर सिग्मा है तो ये पाई और पाई, इसमें एक सिग्मा दो पाई, इसमें एक सिग्मा एक पाई। एच में क्या है? एच में एक सिग्मा। पहला बॉन्ड सिग्मा होगा, जो नेक्स्ट बॉन्ड बनेगा वो पाई होगा। It is important to note that combination of sigma and pi bonds is always stronger than single sigma bond. Single sigma bond single pi bond से स्ट्रॉन्ग है, लेकिन अगर एक सिंगल सिग्मा है और यहाँ पे सिग्मा और पाई है तो ऑब्वियसली वो दो हैं तो स्ट्रॉन्ग बनेगा। नेक्स्ट बेटा, अच्छा लिखा नहीं आपने, sorry. Combination of sigma and pi bonds is always stronger than a single sigma bond. भाई वो डबल बॉन्ड बन गया ना तो स्ट्रॉन्गर ही होगा। प्लीज कॉपी कर लें। आज की चीज़ें मुश्किल नहीं है, नोट डाउन करना है आपने तेज़ तेज़ बस रहा, आपको टाइम लगेगा नोट डाउन करने में, मैं तो जल्दी जल्दी आगे कर रहा हूँ। सिंपल चीज़ें पढ़ी हैं आज हमने। अच्छा भाई, find the number of sigma and pi bond in the following molecules, इसकी प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है जी। सबसे पहले बात करते हैं H two O. H two O की ऑलमोस्ट शेप ऐसी होती है, ऑक्सीजन के साथ इधर और इधर क्या बन रहा है, यह सिंगल बॉन्ड बन रहा है, ये भी सिंगल बॉन्ड बन रहा है, तो उस पर क्या है, ये भी सिग्मा बॉन्ड है, ये भी सिग्मा बॉन्ड है, तो उस पर दो सिग्मा बॉन्ड्स हैं, दो सिग्मा बॉन्ड्स हैं। यहाँ पे देखिए C two H four, C C, ठीक है, एच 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 एच, यहाँ पे नहीं सॉरी यूँ बनेगा, ये गलत बना दिया मैंने, ये यूँ है, इसका स्ट्रक्चर यूँ है कुछ अच्छा सा बनाओ यार, प्यारा सा एच। अच्छा भाई, ये सिंगल बॉन्ड तो ये सिग्मा होगा। अब देखो सिग्मा और पाई में डिफ्रेंशिएट करना है, ये सिंगल बॉन्ड है तो ये सिग्मा है, ये भी सिग्मा है, ये भी सिग्मा है, ये भी सिग्मा है, इन दोनों में से एक सिग्मा है और एक पाई है, तो कितने बॉन्ड हो गए, एक दो तीन चार पांच, पांच सिग्मा बॉन्ड्स हैं और एक पाई बॉन्ड है, ठीक है, सी टू एच फोर में।
क्लियर? इसको इरेज कर रहा हूं, यहां पे दोनों सिग्मा थे। Next N H three, N H three यहां बना रहा हूं, एन, ये एच है, ये एच है और ये एच है। सिंगल सिंगल बॉन्ड है, ये भी सिंगल बॉन्ड, ये भी सिंगल बॉन्ड, ये भी सिंगल बॉन्ड। जब सिंगल बॉन्ड है तो तीनों बॉन्ड क्या है बेटा? जब सिंगल बॉन्ड है तो तीनों बॉन्ड क्या है? तीनों बॉन्ड सिग्मा है। ये भी सिग्मा बॉन्ड है, ये भी सिग्मा बॉन्ड है, ये भी सिग्मा बॉन्ड है, थ्री सिग्मा। यहां पर आ जाए, हाँ जी, यहां पर C H three C you know H H H C W H, okay, एक यूं होता है ये। Acetic acid C H three C W H, सही क्या है? हम्म, इसका स्ट्रक्चर ऐसा होता है। ओके, अब देखिए बेटा, इसमें कितने बॉन्ड, आपको स्ट्रक्चर गिवन होगा, पर बताना है बस अपने। ये सिंगल बॉन्ड है, ये सिंगल बॉन्ड है तो ये तो सिग्मा है, ये भी सिग्मा है, ये भी सिग्मा है, ये भी सिग्मा है, ये भी सिग्मा है और ये भी सिग्मा है, ये तो सिग्मा है। इन दोनों में एक सिग्मा है और एक पाई है, तो कितने सिग्मा हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सेवन सिग्मा और क्या है? One pi. Clear? आसान है बिल्कुल। और देखना चाहते हैं, एक और देख लें। C two H two, C two H two, ethyne, C two H two, C C और यहां पे क्या है? एच एच, ये डबल बॉन्ड है, सी टू एच टू। जी जनाब, अब क्या है इस, ये, ये भी सिग्मा, ये भी सिग्मा, ये भी सिग्मा, ये भी सिग्मा, एक सिग्मा एक पाई। तो आप लिखना चाहें तो लिखते हैं। हाँ जी, ये सिग्मा बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड, ये सिग्मा बॉन्ड, ये सिग्मा बॉन्ड, ये सिग्मा बॉन्ड, ये सिग्मा बॉन्ड और ये पाई बॉन्ड, पांच सिग्मा एक पाई। एस ओ थ्री को देखना चाहते हैं, S O three, S O three इसकी शेप ऐसी होती है, एक एस के साथ तीन ओ, यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, double bond, double bond, double bond, S O three. तो अब इनमें क्या है, ये सिग्मा, एक सिग्मा एक पाई, डबल बॉन्ड है ना, तो पहला बॉन्ड एक सिग्मा है एक पाई है, ये सिग्मा बॉन्ड है, ये पाई बॉन्ड है, ये सिग्मा बॉन्ड है, ये पाई बॉन्ड है, ये सिग्मा बॉन्ड है, ये पाई बॉन्ड है, तीन सिग्मा तीन पाई। मुश्किल सा बताऊं एक, ये देखिए मुश्किल सा बता रहा हूं एक। एच एस ओ फोर तो ईजी है, एक, दो, तीन, चार, oxygen, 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 O H, O H, H two S O four. तो जितने भी सिंगल बॉन्ड्स हैं ये भी सिग्मा है, हाँ जी, sigma, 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 और ये पाई और ये पाई, एक दो तीन चार पाँच सिग्मा दो पाई। ये आखिरी देखिए ज़रा, सी टू सी एन, ये सी और ये सी, यहाँ पे सी एन, ये आपको जानना जरूरी नहीं है, आपको गिवन है, ये आप समझे गिवन है, ये आपके स्ट्रक्चर गिवन है। ओके, अब देखिए कितने सिग्मा कितने पाई बॉन्ड है, कितने सिग्मा कितने पाई बॉन्ड। ओके, सो देखिए ज़रा, ये क्या है, एक सिग्मा है, ये दो पाई है, ये भी पाई है और ये भी पाई है, ये तो सिग्मा है, ये तो सिग्मा है, ये तो सिग्मा है, ये भी सिग्मा है, ये भी सिग्मा है। यहाँ पे क्या है, एक सिग्मा है और बाकी दो क्या है, पाई पाई। यहाँ पे क्या है, एक सिग्मा है, बाकी दो पाई बॉन्ड है। यहाँ पे क्या है, एक सिग्मा है और ये वाला भी पाई है और ये वाला भी पाई है। तो कितने सिग्मा कितने पाई बन के, सिग्मा काउंट करें, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ nine, nine sigma, one two three four five six seven eight nine, nine sigma. How many pi bond, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एट पाई। इस तरीके से काउंट कर सकते हैं। स्ट्रक्चर को परेशान ना हो, ये आपको गिवन होगा, हर स्ट्रक्चर आप याद नहीं कर सकते, ठीक है। नेक्स्ट बेटा, what is the difference between sigma and pi bond? तो लिखते हैं what are the difference between sigma and pi bond, क्या क्या डिफरेंसेस हैं। पहला तो उनकी डेफिनेशन है, ये क्या होती है, head on, end to end, axial overlap. ये क्या होती है बेटा, sideways, lateral overlap, PP overlap. ये कहाँ हो सकती है, एस एस में, एस पी में, पी पी में। इस पे ग्रेटर ओवरलैप होता है, स्ट्रॉन्गर बॉन्ड होता है, लिख लें। इस पे कम होगा ओवरलैप तो वीकर बॉन्ड होगा, lesser overlap hence weaker bond. ये सिंपल है। Free rotation about the sigma bond, और यहाँ पे free rotation is not allowed. ये क्या मतलब है फ्री रोटेशन का? देखो बेटा, फॉर एग्जांपल ये पी और ये पी, ठीक है, अब इस ये घूमता भी रहेगा तो ओवरलैप तो उतना ही रहेगा ना, ओवरलैप तो ख़राब नहीं होगा। ये घूमना लग जाए, घूमने लग जाए, ये घूमने लग जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये घूम सकता है उसके अबाउट। ठीक है, ये घूम सकता है, क्या मतलब, इसके घूमने से ओवरलैप ख़राब नहीं होगा। लेकिन अगर साइडवेज ओवरलैप है, ये ऊपर से ओवरलैप और ये नीचे से ओवरलैप, ओवरलैप हुआ है, अगर इसको घुमाता हूँ तो ये टूट जाएगा, ये अलाउड नहीं है, ये नहीं घूम सकता, इनका ओवरलैप ख़त्म हो जाएगा। सिग्मा बॉन्ड में घूमने से, एक के रोटेट होने से या दोनों के रोटेट होने से, उसी एक्सिस के अबाउट रोटेट होने से क्या होगा, इंटरन्यूक्लियर एक्सिस के अबाउट रोटेट होने से उनका ओवरलैप खत्म नहीं होगा, यहाँ पे ओवरलैप खत्म हो जाएगा, तो इसमें अलाउड नहीं है। Free rotation about sigma bond is allowed. Sigma bond है दो में, एक, एक चलिए एक ये है और एक ये, ये एस है ये पी है। अगर मैं इसको घुमाऊं या इसको रोक दूं, इसको घुमाऊं या दोनों को घुमाऊं इस तरह, ओवरलैप नहीं खत्म होगा। यहाँ पे क्या है, साइडवेज ओवरलैप, ये प्लस प्लस ये माइनस माइनस ओवरलैप किया हुआ है, साइडवेज ओवरलैप है ना। अगर यूँ घुमाते हैं तो ये तो प्लस माइनस की तरफ चला जाएगा, इनका ओवरलैप खत्म हो जाएगा, बल्कि 90 पे आ जाएगा, जीरो ओवरलैप हो जाएगा। तो बेटा इसमें फ्री रोटेशन अलाउड नहीं है, उसमें फ्री रोटेशन अलाउड है। कैन एग्जिस्ट इंडिपेंडेंटली, खाली सिग्मा हो सकता है, खाली सिग्मा, लेकिन यहाँ पे सिग्मा के साथ पाई भी होगा। Must exist along with the sigma bond, ये अलग से नहीं होगा, हमेशा सेकंड बॉन्ड होगा या थर्ड होगा। Has impact on the shape of molecule, पढ़ेंगे हम शेप ऑफ मॉलिक्यूल, इसका शेप ऑफ मॉलिक्यूल पे इंपैक्ट होता है। Has no role in determining the shape, molecule की शेप पाई बॉन्ड पे डिपेंड नहीं करती। S and pi orbital can participate in the formation of sigma bond, S भी हो सकता है, पी भी हो सकता है, सिग्मा बॉन्ड बना सकता है। और यहाँ पे क्या है, डी भी हो सकता है वैसे। Only P orbital participate in the formation of pi bond, खाली पी जो है ना वो पाई बॉन्ड बनाएंगे, वहाँ पे एस और पी दोनों हो सकते हैं। ठीक है बेटा, तो आज की चीज़ें तो मुश्किल नहीं थी, थोड़ी सिंपल आपको लिखनी पड़ी ज़्यादा। तो हमने क्या क्या पढ़ा, हमने पढ़ा बॉन्ड ऑर्डर पढ़ा, बॉन्ड लेंथ पढ़ा, उसके बाद क्या पढ़ा हमने, उसके बाद हमने पढ़ा ओवरलैपिंग ऑफ ऑर्बिटल्स पढ़ा और सिग्मा एंड पाई बॉन्ड पढ़ा। ये सिंपल चीज़ें हैं, इसको पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगी। Thank you students.